Welcome to Radon Entertainment मैं हूँ आपके दोस्त, आपकी होस्ट रोजी अली। आप अक्सर अपने फेवरेट सुपरस्टार्स को फिल्मी पर्दे पर अपने दुश्मनों के छक्के छुड़ाते हुए देखते होंगे, किस तरह से वो फाइटिंग करते हैं और किस तरह से अपने दुश्मनों की वो पिटाई करते हैं। इन्हें देखकर सभी फैंस बेहद खुश होते हैं और उन्हें कॉपी करने की भी कोशिश करते हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं, रियल लाइफ से निकलकर रियल लाइफ में भी आपके सुपरस्टार्स कुछ ऐसे ही घटनाओं को अंजाम दे चुके हैं। जी हाँ, आज हम बॉलीवुड के कुछ ऐसे विवादित झगड़े लेकर आए हैं जिन्होंने जमकर सुर्खियाँ बटोरी और इस झगड़े में आपके सुपरस्टार्स का गुस्सा इतने सातवें आसमान पर था कि उन्होंने अपनी सारी की सारी लिमिट क्रॉस कर दी। आज हम आपके लिए बॉलीवुड के कुछ ऐसे ही विवादित झगड़े लेकर आए हैं जिन्हें देखने और सुनने के बाद आपको हैरानी होगी और आप सोच में पड़ जाएँगे कि फिल्मी पर्दे पर दिखने वाले आपके क्यूट से शान से रहने वाले सुपरस्टार्स किस तरह से रियल लाइफ में झगड़ा करते हैं और किस तरह से पिटाई भी कर देते हैं।
जब सलमान खान ने रणबीर कपूर को मारा था थप्पड़, ये उन दिनों की बात है जब रणबीर कपूर टीन एजर्स हुआ करते थे। एक बार एक रेस्टोरेंट में रणबीर कपूर और सलमान खान के बीच किसी बात को लेकर कहा सुनी हो गई और सलमान खान को इतनी तेज गुस्सा आया कि उन्होंने रणवीर का कॉलर पकड़ते हुए उन्हें एक थप्पड़ जड़ दिया। जब ये बात सलमान खान के पिता सलीम खान को पता चली तो वो ऋषि कपूर के घर गए और सलमान खान से उन्होंने माफ़ी मंगवाई। जब शाहरुख खान ने फराह खान के पति शिरीष को मारा था थप्पड़, जी हाँ, ये बात उस समय की है जब शाहरुख खान और फराह खान की दोस्ती में खटास आ गई थी। दोनों के बीच के रिश्ते बेहद खराब हो गए थे। तब शाहरुख की फिल्म रावण की रिलीज के एक दिन पहले ही शिरीष कुंदर ने ट्वीट करते हुए कहा था कि 100 करोड़ का पटाखा फुस निकला है, जिसके बाद शाहरुख खान की शिरीष से मुलाकात संजय दत्त की एक पार्टी में हो गई। फिर क्या था, शाहरुख खान ने शिरीष की जमकर पिटाई कर दी। इस लड़ाई के बारे में कहा जाता है कि संजय दत्त ने बड़ी ही मुश्किल से दोनों को किनारा किया था और ये लड़ाई और थप्पड़ जमकर उस दौरान खबरों में भी खूब चले थे। कंगना रनौत की आदित्य पंचोली ने की थी जमकर पिटाई। जी हाँ, जो कंगना रनौत आज हर मुद्दे पर बड़ी बेबाकी से बोलती हैं, वो आदित्य पंचोली से पिट चुकी हैं। ये बात तो सभी जानते हैं कि कंगना जब बॉलीवुड में नई नई आई थी तब आदित्य पंचोली ने उन्हें पनाह दी थी। हालाँकि दोनों की उम्र में काफ़ी फ़र्क था, कहा तो ये भी जाता है कि दोनों लिविंग में रहते थे, लेकिन किसी बात को लेकर एक दिन आदित्य पंचोली ने कंगना की पिटाई कर दी। जब ये बात मीडिया के सामने आई तो आदित्य पंचोली की पत्नी ने भी अपने पति का ही सपोर्ट करते हुए कंगना को ही बुरा कहा था, जिसके बाद कंगना ने आदित्य से किनारा कर लिया और उनके ऊपर बाद में उन्होंने केस भी दर्ज कराया।
जब रवीना टंडन ने पति की पहली पत्नी पर फेंका था शराब का गिलास। जी हाँ, इस लिस्ट में अगला नाम है रवीना टंडन का। बेहद खूबसूरत दिखने वाली रवीना टंडन को इतना गुस्सा भी आ सकता है, शायद ही कोई ये सोच सकता है। ये बात उस वक्त की है जब रवीना टंडन की शादी हो गई थी। एक दिन उनके पति अपनी पहली पत्नी के साथ किसी पार्टी में बैठकर बातें कर रहे थे और ये बात रवीना टंडन को बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं हुई और उन्होंने अपने पति की पहली पत्नी नताशा पर शराब का गिलास फेंकते हुए उन्हें एक थप्पड़ भी जड़ दिया था। उस दौरान ये खबर जमकर सुर्खियों में आई थी। पूजा भट्ट के भाई ने रणवीर शौरी की कर दी थी पिटाई। जी हाँ, रणवीर शौरी पूजा भट्ट के बॉयफ्रेंड हुआ करते थे। पूजा भट्ट फिल्म मेकर महेश भट्ट की बेटी हैं। एक बार रणवीर शौरी बेहद शराब के नशे में थे और बार बार वो पूजा से ड्रिंक मांग रहे थे, लेकिन जब पूजा ने इनकार किया तो रणवीर हिंसक हो गए और उन्होंने पूजा की जमकर पिटाई कर दी, जिसके बाद वहां मौजूद पूजा के भाई राहुल भट्ट को ये बात बर्दाश्त नहीं हुई और उन्होंने रणवीर की इतनी पिटाई की कि उनके सर पर चोट आ गई और टांके तक लगाने पड़े। संजय खान ने जीनत अमान के जमकर मारे थे थप्पड़। जी हाँ, फिल्म अब्दुल्ला की शूटिंग के दौरान संजय खान और जीनत अमान एक दूसरे के बेहद करीब आ गए थे। संजय खान शादीशुदा थे, लेकिन उसके बाद भी उनकी नज़दीकियां जीनत से लगातार बढ़ती जा रही थी। ये नज़दीकियां इतनी बड़ी कि संजय से जीनत शादी करना चाहती थी, लेकिन जब संजय को लगा कि जीनत उनके गले पड़ने लगी है तो उन्होंने उनसे किनारा करना शुरू कर दिया। लेकिन जब जीनत नहीं मानी तो उन्होंने एक पार्टी में जीनत अमान के थप्पड़ जड़ दिया था। उसके बाद इन दोनों का रिश्ता ऐसा टूटा कि कभी ये साथ नहीं दिखे। हालांकि इन दोनों के बीच की लड़ाई हमेशा सुर्खियों में बनी रहती है।
तो देखा आपने किस तरह से बॉलीवुड के स्टार्स गुस्सा आने पर दूसरे सेलिब्रिटीज़ की पिटाई कर देते हैं। ये आज से नहीं बल्कि बहुत पहले से होता आ रहा है और अपने अपने समय में कई सारे सुपरस्टार्स ने अपने कोई स्टार्स की पिटाई भी की है और इसमें कोई नई बात भी नहीं है। अगर आपने हमारे चैनल Radon Entertainment को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर करें। इसके साथ साथ नीचे लगी हुई घंटी को दबाना ना भूलें ताकि हमारी वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। इसके साथ साथ हमारी वीडियोस को शेयर और लाइक करना ना भूलें।